दोस्तों, काफ़ी बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। यदि आपने आईटीआई कर रखा है और आईटीआई में टीचर बनना चाहते हैं तो यह आपके लिए काफ़ी बड़ी सुनहरा मौका है, क्योंकि लंबे समय से ये, ये जो बहाली थी वो नहीं आ रही थी, जिसको इंस्ट्रक्टर बोला जाता है। इसी को आप अपने भाषा में अगर आप समझे तो ये जो आईटीआई में जो टीचर होते हैं वो होते हैं। इनके लिए जो बहाली प्रक्रिया आपको बताई गई है कि 9 साल बाद ही जो है यह बहाली आपको देखने को मिल रहा है, क्योंकि काफ़ी लंबे समय से छात्र छात्राएं इसके लिए इंतज़ार कर रहे थे। तो हम इस वीडियो में पूरी जानकारी बताएंगे कि इस पद के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपकी क्वालिफिकेशन क्या होगी, कौन अभ्यर्थी इसके लिए अप्लाई करेंगे और साथ ही साथ कब से अप्लाई होगी, उसकी सारी जानकारी हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप अंत तक देखिए और आज के डेट में ही इसे जारी किया गया है, जो काफ़ी एक अच्छी खबर आपके लिए हो सकता है, क्योंकि ये जो जॉब अगर आप पा लेते हैं तो काफ़ी अच्छी खासी काम भी है, आपको ज़्यादा परेशान भी नहीं होनी होगी और सैलरी भी काफ़ी अच्छी खासी इसमें रखी जाती है। आपके जानकारी के लिए आपको बता दें कि बिहार में लगभग सरकारी कॉलेज की जो संख्या है, यहाँ पर बताया गया कि एक सौ उनचास आईटीआई कॉलेज है, जिसमें बताया गया कि उनचालीस ट्रेडों में जल्द होगी बहाली की प्रक्रिया। यानी ट्रेड आप जानते होंगे भली भांति, इलेक्ट्रीशियन होते हैं, फिटर होते हैं, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक होते हैं, इसके अलावा डीजल मैकेनिक होते हैं। इस प्रकार के जो ट्रेड है उसकी संख्या बताई गई उनचालीस है। तो जो टीचर बनेंगे इसके लिए ये उनचालीस ऐसे अलग-अलग ट्रेड के लिए ये अलग-अलग टीचर होते हैं, उनका काम होता है। जो बच्चे आप भली बातें जानते होंगे, आईटीआई के लिए आपको एंट्रांस एग्जाम देना पड़ता है। एंट्रांस एग्जाम क्वालिफाई करने के बाद जो बच्चे जाते हैं किसी भी कॉलेज में उनका दाखिला होती है, तो यही जो टीचर बनते हैं वही लोग आपको पढ़ाते हैं। तो इसके लिए योग्यता क्या होगी, सबसे पहले और सबसे विशेष ये जानना आपके लिए ज़रूरी होगा, क्योंकि काफ़ी सारे छात्र बोलेंगे कि हम इलेक्ट्रिशियंस आईटीआई किए हैं, क्या हम बन सकते? तो ऐसा कभी नहीं होता है। देखिए, ये एक आपकी जो योग्यता है वो तो किसी भी ट्रेड में अगर आप टीचर बनना चाहते हैं तो उस ट्रेड का आपके पास सर्टिफिकेट होनी ही चाहिए। उसके अलावा टीचर बनने के लिए, जैसे आप जानते होंगे, ऐसे टीचर बनने के लिए बीएड होता है, आप, आपको वही डीएलएड होता है, इस प्रकार की होती है। लेकिन आईटीआई के टीचर बनने के लिए परीक्षा रखी जाती है, सीटीआई होती है। सीटीआई के तहत आपको प्रशिक्षण मिलती है किसी भी जिस ट्रेड में आप सीटीआई किए होते हैं उस ट्रेड में। तो इसके लिए आप अगर आप अप्लाई करेंगे, इसके लिए जब भी आप अप्लाई की डेट आएगी तो उसमें आपको सीटीआई मांगी जाएगी और आपके ट्रेड के रिगार्डिंग सर्टिफिकेट होनी चाहिए। अब आइए समझते हैं और भी जानकारी कि क्या कुछ अपडेट इसमें बताई गई है। क्लियर यहाँ पर बताया गया कि सरकारी आईटीआई में अभी नियमित जो इंस्ट्रक्टर की बहाली के लिए अभी 9 सालों से इसके लिए बहाली प्रक्रिया नहीं हो पाई है। यहाँ पर बताया गया है कि अभ्यर्थी के लिए राहत भरी खबर है जो इस प्रकार के जॉब के लिए इंतजार कर रहे थे। एक चालीस सरकारी आईटीआई में मई तक यानी मई महीने तक आपको बताया गया है कि आपकी बहाली जो होगी बाईस सौ सोलह पदों पर होगी। उसके अलावा बताया गया कि दो सौ एक पद पर जो बहाली है वो बाद में होगी। सामान्य प्रशासन विभाग और तकनीकी सेवा आयोग की अलग अलग जो क्वायरी है उनमें जवाब देते हुए अब इस बहाली के बारे में बताया कि सारा बाधा दूर हो चुका है, आपको बहुत जल्द ही इसके लिए बहाली प्रक्रिया देखने को मिलेगा। जो उनचालीस ट्रेड है, जो कि यहाँ पर आपको उसकी जानकारी दी गई कि किस ट्रेड में कितने इंस्ट्रक्टर की ज़रूरत है, कितने शिक्षक की ज़रूरत है, उसकी जानकारी दी गई। सबसे अधिक अगर सीट की बात करें तो इलेक्ट्रीशियन वाले जो अभ्यर्थी होंगे उनको यहाँ पर मौका मिलेगा। यहाँ पर एक चीज़ क्लियर हो जाइए, इसकी जो भी आपको ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया होगी ये बिहार तकनीकी सेवा आयोग यानी बिहार एसएससी इसका कंडक्ट कराएगी। बिहार एसएससी अगर कंडक्ट कराता है तो आप यकीन मानिए कि ये सभी बहाली प्रक्रिया आपको जल्द से जल्द पूरा कर दिया जाएगा। और इसमें यह भी जानकारी दिया गया है कि आवेदन लेने के बाद आपका जो एग्जाम होगा ये सीबीटी माध्यम से होगा, मतलब आप समझ लीजिए कि ऑनलाइन माध्यम से आपका एग्जाम होगा। एग्जाम लेने के बाद तुरंत आपका जो रिजल्ट भी है प्रकाशित होगी। रीजन क्या है, क्योंकि पहले आईटीआई कॉलेज की जो संख्या थी बताया जा रहा है कि चालीस से थी, लेकिन इससे बढ़ाकर एक सौ उनचास कर दिया गया है। लेकिन इंस्ट्रक्टर की जो बहाली है वो नहीं हुई है, जिस कारण से अभी सरकारी आईटीआई की अगर आप अभी वर्तमान समय में स्थिति आप देखेंगे तो इंस्ट्रक्टर नहीं होने के कारण पढ़ाई उतनी ढंग की नहीं हो पाती है। इसलिए अब आप जान रहे होंगे नया सेशन है और नए बच्चे भी इसमें दाखिला लेंगे तो उनके लिए ये जल्द ही बहाली प्रक्रिया स्टार्ट होगी और जो लोग सेलेक्टेड होंगे उनको इस प्रकार के जो कार्य है उनको करने का मौका मिलेगा। एक आंकड़ा निकाला गया है, उस आंकड़ा के अनुसार यहाँ पर बताया गया कि चौबीस सौ चार जो इंस्ट्रक्टर की जो लगभग अभी वर्तमान समय में ज़रूरत है इस सरकारी आईटीआई कॉलेज के लिए, तो ये बहाली थी। आप भले बात जान रहे होंगे जितने भी विभाग है जिसमें अभी कर्मचारी की आवश्यकता है उन विभाग में सरकार जल्द से जल्द बहाली प्रक्रिया शुरू कर रही है और जल्द से जल्द उनके लिए ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया भी आरंभ करती है। तो जब भी इसका आवेदन प्रक्रिया स्टार्ट होगा उसकी सारी डिटेल जानकारी मिल जाएगी। यही आप ध्यान रखिए कि क्वालिफिकेशन आपका जो होगा हमने आपको क्लियर कर दिया कि क्या होगा। आवेदन आपके मई महीने में बताई जा रही है कि शुरू होगी, तो जैसे ही आएगा उसकी जानकारी आपको मिल जाएगी। वीडियो को अगर पसंद आओ तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, जो बच्चे इस प्रकार के क्वालिफिकेशन रखे हुए हैं या जो अभ्यर्थी इस प्रकार के क्वालिफिकेशन रखे हुए हैं वो इसके लिए अप्लाई कर सके। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।